Good evening everybody, welcome to my channel TheInvisibleTrader. Hope last week आपने अच्छे पैसे कमाए होंगे, एक्सेप्ट थर्सडे का जो अपना स्ट्रैंगल था bank nifty का, आ, उसमें भी मतलब प्रॉफिट तो नहीं बनाया ज़्यादा। पी साइड लेग हमारा बन गया था, सी साइड में झटका था, बट यहाँ पे हमने एक एडजस्टमेंट करी थी, अगर आपको याद होगा। चौंतीस हजार छह सौ का अपना एक अपर साइड कैपिंग था। मार्केट गिरा, अगर यहाँ पे देखोगे मार्केट 300 पॉइंट फेल, ऑलमोस्ट 400 250 के आसपास मार्केट ने यहाँ पे फॉल किया था। जो हमारी एंट्री थी अराउंड 100 के आसपास थी, 100 101 के आसपास थी। तो ये ऑलमोस्ट 50 पॉइंट के लॉस पे हमने निकाला ये लेग साइड, बट नीचे वाला अपना निकल गया। But however considering the position, market was ultra bull, तो ये पोजीशन हमारा लॉस में गया है। इट वाज मेरा personally it was around 60 points loss even in the strangle. Okay, तो स्ट्रैंगल वाला पोजीशन में कुछ पैसे अपने बने नहीं है। P hedging people might have got money, वो तो वेडनेसडे को ही क्लियर हो गया था। मैंने बोला था जीरो होगा रखिए, इसको भी मैंने बोला था जीरो होगा रखिए, बट मार्केट ने बहुत हैवी गैप अप किया था। That is the problem which actually created, uh, issues on Thursday trading, especially selling position. Bank Nifty, Nifty में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं, uh, हुआ होगा। अगर आप यहाँ पे देखोगे, मैं 5 मिनट में जाता हूँ <clears throat> तो अंडरस्टैंड के थर्सडे NIFTY में अगर आप देखोगे, थर्सडे ये था हाईएस्ट इज 150, क्लोजिंग 150 के नीचे ही हुई है, और हमारा स्ट्रैंगल यही था 16,150 का अपर साइड का सी। तो NIFTY में तो both the positions are given money. मैं NIFTY ट्रेडर नहीं हूँ, बट NIFTY में जिन्होंने रखा होगा, मैंने बोला था रखने के लिए, ठीक है। bank nifty में हमारा एक लेग लॉस में गया है, बाकी rest of the positions were profitable anyway. और intraday में अगर आपको एक चीज और बोल देता हूँ, जहाँ पे मैंने जब यहाँ पे 34,000 का सी लोगों को सेल करने के लिए बोला था, नेक्स्ट वीक वीडियो में मैंने क्लियरली बोल दिया था ट्यूसडे वाले वीडियो में कि मार्केट आपको 1:32 पीएम तक ये जो फॉल होगी मार्केट में उसको आ, आपको कट कर देना है, क्योंकि उसके बाद मार्केट मेरे को क्लियरली ऊपर दिख रहा था। तो अगर यहाँ पे भी देखोगे जो ट्यूसडे की क्लोजिंग है इज अराउंड 33,765। हमने पोजीशन कहाँ पे दिया था सेल करने का, 33,500। सो 250 पॉइंट में ही आपको क्लोज कर देना चाहिए था। Still it would have been a small loss I think, but loss ज्यादा नहीं होगा, बट मैंने फिर भी बोला था आप उस लॉस को ले लेना है आपको, छोटा मोटा जो भी हो, मेरे ख्याल से 40-50 पॉइंट से ज्यादा का लॉस नहीं होना चाहिए आपको। और, uh, वेरी क्लियरली टोल के कट करना है आपको ट्यूसडे, राइट, बिकॉज उसके बाद मार्केट मेरे को ऐसे भी ऊपर दिख ही रहा था। तो that is the reason I asked you to cut here. So that is one position, but this was a position which was suggested only to one member, not all of them. All of them के लिए ये पोजीशन था। आई थिंक ये पोजीशन में भी फिर भी 50-60 पॉइंट आपको लॉस हुआ होगा ऑन द लेग साइड। मोटा मोटा अगर आप देखोगे तो ये स्टिल प्रॉफिटेबल है, green but very small green without any money अगर स्ट्रैंगल आपने किया होगा। बट अगर आपने पी सेल किया होगा, दोनों अगर मिलाओगे तो आपको प्रॉफिट डेफिनेटली मिला होगा close to hundred points. That was the weekly view. Weekly this week का व्यू में जो हमारा मतलब ASTRO अगर आप देखोगे, जो ASTRO की timing मैंने दिया था, every day Astro has missed one patch. तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, हर एक दिन मैंने आपको तीन तीन पैचेस दिए थे और तीन पैचेस में सिर्फ दो पैचेस काम किए हैं timing के हिसाब से अगर आप देखोगे, और एक पैच हमारा गलत गया है। तो ASTRO मतलब जनरली हमारी एक्यूरेसी 80-90% की रहती है, but this week I think it is around 60-65%, क्योंकि every every patches out of three patches in every day has gone wrong. It's very very rare. I think पिछले इन लास्ट सेवन मंथ्स ऐसा हुआ है कि every day one patch has gone wrong. Okay, so that is a little bit rare. So the performance was really really bad. However we made reasonable amount of money और बाइंग स्कैल्पिंग में तो हमने पैसे बनाई है। तो एक चीज मैं आपको बताता हूँ जो मैंने आपको पंद्रह दिन पहले वीडियो में बोली थी, ठीक है, मंथली से चालू करता हूँ। Why I have given last week से अगर आप देखोगे, मैंने आपको स्ट्रैंगल भी दिया है और पी हेजेड सेलिंग दिया है। मैंने बोला पी सेल करो, पी सेलिंग में आपको पैसा मिलेगा। मैंने आपको दो हफ्ते पहले का अगर वीकली वीडियो आपको याद होगा, जब ये तीन रेड कैंडल बने थे, मैंने बहुत क्लियरली बोला था कि ये महीने उसके बाद का जो मंथली कैंडल होगा वो ग्रीन आपका बनेगा। और उसमें मैंने लास्ट ट्वेंटी इयर्स का हिस्ट्री लेके आप मैंने रीजन दिया था क्यों why this monthly low candle will never be broken in this month, right? And that is what you can see. ठीक है, so buy on dips का मंथ था डेफिनेटली, नो डाउट। तो वो व्यू हमारा सही गया है। वीकली अगर मैं देखूं, वीकली में भी अगर आप देखोगे यहाँ पे, ओके, ये तीन के बाद मैंने बोला था अगर ये ग्रीन बनेगा तो उसके बाद हमें बाई ऑन डिप्स में ही मोस्टली रहना है अगर आप मंथली पोजीशन लेके जा रहे हो ना। मंथली पोजीशन में we have completed almost two weeks, जबकि अभी जुलाई का दो हफ्ता और बाकी है minimum. There are two more weeks left out. So two more weeks left out में सिनारियो क्या होना चाहिए? देखो मोटा मोटा जो है, अगर ये पोजीशन को अगर मैं लेके चलूं, ये बॉटम लाइन तो कटने वाला है नहीं, that is very simple in entire July month. Okay, price action के हिसाब से हमारा व्यू क्या होना चाहिए, ये वीकली कैंडल पे बता रहा हूँ। मार्केट जैसे ही ऊपर जाएगा ये डेफिनेटली फॉल करेगा, ऑफ कोर्स एक रिट्रेसमेंट करेगा, बस this retracement again should be bought. Okay, या तो ये जो मैंने अभी स्विंग हाई बनाया है इसको क्रॉस नहीं करेगा, that's okay, but any time we get a very deep retracement any day, that deep deep retracement should be bought. Okay, तो वही timing भी मैं देता हूं तो आपको पहले समझ में आएगा कि मैं हमको ट्रेड कैसे करना है।
देखो पहले मैं पैटर्न बनाता हूँ कि पैटर्न अपना जो हम रेगुलरली बनाते हैं। मंडे हम क्या बोल रहे हैं, nine, nine fifteen to ten forty five हम बोल रहे हैं पॉजिटिव है, eleven to twelve thirty positive trend to continue with slow movement, 1:15 to 3:30 good sell. Okay, whether it will cut days low or no, we don't know, but most probably should not cut. Okay, 12 July, uh, the full day market looks buy on dips. ये कितना बड़ा मूवमेंट होगा we don't know, but full day market looks buy on dips. 13 July gap up possibility 9:15 to 30 positive. Now this day which is the Wednesday, यहाँ पे हम एक बड़ा सेल देखने की पॉसिबिलिटीज है। 9:40 टू 10:30 वाला जो सेल है वो भी बड़ा है। 10:40 टू 11:20 रेंज बाउंड, उसके बाद 11:40 टू 12:40 पॉजिटिव, ये पॉजिटिवनेस लेकिन स्लो है। 1:15 to 3 PM sell and 3:30, 3:15 to 3:30 positive, छोटा वाला। बट ये जो सेल मैं बता रहा हूँ ना, ये जो फॉल है, दिस फॉल, दिस फॉल का मोमेंटम थोड़ा मेरे को बड़ा लग रहा है। It might be possible that on Wednesday we might get a 800-900 point का फॉल पॉसिबल है। ओके, थर्सडे अगेन हम लोग पॉजिटिव है। Okay, and we are positive till I think 11:45 के आसपास, and then rest till 30 अपना range bound on the upper side. Friday 9:15 to 1:30 positive and 140 to 345 sell. मोटा मोटा अगर आप देखोगे ना, मार्केट स्टिल रेंज बाउंड लग रहा है मतलब मेरे को, बट ये वेडनेसडे का फॉल कितना बड़ा होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। मुझे लग रहा है ट्यूसडे जितनी मूवमेंट होगी upper side, Wednesday the same movement will be negated. So एक ग्रीन कैंडल ट्यूसडे बनेगा ऐसा, वेडनेसडे को सेम रेड कैंडल बन जाएगा सिमिलर साइज। सो ट्यूसडे मुझे लग रहा है 700-800 पॉइंट की मूवमेंट और वेडनेसडे को 800-900 पॉइंट का fall. That is what my guess is. However considering that अगर आप देखोगे मुझे still market down side limited लग रहा है। That means the P hedge, P selling still should work with hedge, hedging. वो मेरा पर्सनल व्यू है। ओके, खाली वेडनेसडे को जो है वेडनेसडे का फॉल कितना बड़ा होगा उसके बेसिस पे हमको देखना पड़ेगा कि हमें डरने की जरूरत है या नहीं है। बट मार्केट इस तरह से मेरे को दिख रहा है, इस एक तरह का पैटर्न बनाते हुए, where are, wherever the slope is towards like this, मतलब इस तरह का एक ट्रेंड बनेगा। The trend might not be big, but इस तरह का एक ट्रेंड बनेगा, जो ट्रेंड आपको यहाँ पे वीकली में दिख रहा होगा। The trend is like this, right? Similar kind of trend should continue and after, specially after the Wednesday वाला फॉल। समझ में आ गया?
नाउ देखो वीकली अगर प्राइस एक्शन अगर हम देखेंगे, ये इनसाइड कैंडल है, little bit, not pure inside तो नहीं है, बट मैं इम्प्लिसिट कैंडल अगर कंसीडर करूँगा तो ये इनसाइड हम कंसीडर कर सकते हैं। So this is a good movement. This good movement should give you a retracement of 50% at least. That is what my view is, जो वेडनेसडे होने की पॉसिबिलिटीज है, ठीक है। डेली में अगर मैं करूँ आपको, ठीक है, आप देखो डेली में मार्केट ने कैसे मूव किया है फ्रॉम द बॉटम, ठीक है, ये थोड़ा और ऊपर जाके रिट्रेस करके ऐसे जाना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है मार्केट में। और ये जो रिट्रेसमेंट होगी ये हमारे do die level के नीचे नहीं होनी चाहिए। तो वीकली लेवल मैं आपको पहले देता हूँ। The weekly do die level for bank Nifty is 34,646, जो थर्सडे का हमारा, जो ये वीक का हमारा अपसाइड कैपिंग लेवल था, जबकि मार्केट इसके ऊपर क्लोज किया है, बट 34,600 ये जो लेवल मैंने ड्रॉ किया है 640, हाँ 640 का लेवल, ये वीकली do die level है। Market is already on the weekly do die level, that means market strong है। That means जब भी मार्केट कहीं से भी ऊपर से फॉल करेगा, ये लेवल से रिट्रेस करके मार्केट दोबारा ऊपर जाएगा, राइट। तो ये है, ये है हमारा प्राइस एक्शन के हिसाब से व्यू, करेक्ट, ओके। ना अगर मैं फीबो एक बार लगाता हूँ आपको, एक्सटेंशन एक बार लगा देते हैं कि मार्केट कहाँ तक जा सकता है। ओके, 1.414 रीजनेबल टारगेट, 1.618 अगर आप देखोगे ये फीबो लेवल मैच कर रहे हैं, but these are not Fibo levels, these are my calculated levels from other calculations. But अगर आप देखोगे 1.414, 1.618 ये दोनों एग्जैक्टली मैच हो रहे हैं। और ये जो ट्रेंड एक्सटेंशन है मेरे हिसाब से मिनिमम 1.414 तक होना चाहिए, मैक्सिमम 1.618 तक होना चाहिए। That's my view. The other thing is since it is a vertical move almost, अगर आप देखोगे it's a vertical move, right? तो वेडनेसडे की जो फॉल होगी ना, या यहाँ से होगी या फिर यहाँ से होगी, कहीं एक से होगी, और ये फॉल मिनिमम 700-800 पॉइंट की मैं बात कर रहा हूँ, सो 36,100 से 35,100 ये डू डाई लेवल के पास तो नहीं आ रहा है, बट ठीक है, यहाँ तक एटलीस्ट एक हजार पॉइंट का फॉल, अगर यहाँ से फॉल होता है 35,700 से 35,000 यहाँ तक, ये जो ये थर्सडे की जो क्लोजिंग है, यहाँ तक मिनिमम एक 800 पॉइंट के आसपास की फॉल होने की पॉसिबिलिटीज है। That means it will move towards the weekly do die level and then it will take a buy again on Thursday and Friday, because Thursday जो हमारा रेंज बाउंड व्यू है वो अपर साइड ही है। ओके, अपर साइड है, डाउन साइड कैपिंग के साथ हमारी थर्सडे की व्यू है। और फ्राइडे भी हमारा मूव फर्स्ट हाफ में पॉजिटिव है, सेकेंड हाफ में ये गिर जाएगा, ऐसे थोड़ा गिर जाएगा, वो अलग बात है यहाँ तक, ठीक है, बट फ्राइडे फर्स्ट हाफ अपन पॉजिटिव है। तो ये एक पैटर्न आपकी बनने की बहुत हाई पॉसिबिलिटीज है। और इसके हिसाब से जो मैं आपको समझा रहा हूँ अभी, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसका मतलब क्या है कि ये जो एक लेवल है 34,600, 34,500 आप अगर ले लो मोटा मोटा, सो एक 34,500 का P selling, again P selling, okay, मैं दो हफ्ते से पी सेलिंग ही दे रहा हूं आपको। पी सेलिंग वुड आइडियली, आपको याद है जब मार्केट यहाँ पे था तब मैंने यहाँ का पी सेलिंग दिया था, राइट। मार्केट पूरा तीन दिन मार्केट डाउन साइड रहा, फिर भी हम पी सेलिंग में प्रॉफिट बना के गए हैं, ठीक है। तो और इस हफ्ते भी मैंने पी सेलिंग आपको दिया था, नेक्स्ट वीक के लिए भी मैं आपको पी सेलिंग दे रहा हूँ। 34,500 या 34,600 का P hedged, everything is hedged, okay. और मार्जिन बेनिफिट अगर आपको लेना है तो मिनिमम 500-600 पॉइंट का नीचे का लेना है, ये 34,000 के आसपास आप ले सकते हो, ठीक है। तो आपको थोड़ा बेनिफिट मिल जाएगा मार्जिन में with small premium to be compromised, okay. So उसके साथ आप करो, ये एक बार करो। क्यों बोल रहा हूँ करने के लिए, जैसे मैं बोला कि मार्केट अगर ऊपर से नीचे गिरता भी है, ये डू डाई लेवल पहली बार में तो कटेगा नहीं, और जैसे ये दूसरी बार कटेगा तब तक अपना वेडनेसडे डे एंड हो जाएगा मोस्टली, ओके। और अगर मार्केट, जैसे मैं बोला, जैसे मंडे मार्केट ऊपर है, मंडे सेकेंड हाफ में थोड़ा सेल है, Tuesday market full day positive है, राइट। अगर Tuesday market full day positive हो गया फिर तो यह आपका जीरो ही होने वाला है। वेडनेसडे अगर 800 पॉइंट का फॉल भी होता है ना तो घबराने की जरूरत नहीं है, अल्टीमेटली जीरो हो जाएगा। एडजस्टमेंट एक करना है तो एक लॉट और कर लेना, ठीक है, सेम क्वांटिटी, बट अल्टीमेटली ये जीरो हो जाएगा, क्योंकि वेडनेसडे वेडनेसडे फॉल यहाँ तक पहली बार आएगा नहीं, और थर्सडे हमारा जो व्यू है कि मार्केट ऊपर साइड एक्सपायर करेगा और फ्राइडे भी कंटिन्यू करेगा। तो थर्सडे तक भी अगर मैं वेट कर लूँ, जैसे वेडनेसडे यहाँ पे क्लोज कर रहा है, तब भी आई एम सेफ ऑलमोस्ट, घबराने की जरूरत नहीं है। बट ट्यूसडे अगर मार्केट बड़ा मूवमेंट कर गया, जैसे हम लोग सोच रहे कि 600-700 पॉइंट की मूवमेंट bank nifty करेगा, तब तक तो ये जीरो हो ही जाएगा। अगर 20-21 के आसपास आपको प्रीमियम मिल रहा है तो कट कर लो, कट कर लो, फिर थर्सडे को दोबारा करना, ठीक है। बट ट्वेंटी रुपीज के लिए इसको रखना मत, ट्वेंटी रुपीज के लिए don't keep it, okay, that was be my personal view.
ओके ना अपर साइड की जो कैपिंग हमारी है वो कैपिंग यहाँ पे है, जो ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जो एग्जैक्टली हाई वाला है, स्विंग हाई वाला है, वहीं पे ही हमारी एक कैपिंग है which is 36,100. Okay, 36,100 would be a reasonable capping for me, but, but ये ट्यूसडे को जितना जाएगा उस लेवल के हिसाब से, that means capping ये भी हो सकती है, कैपिंग 36,300 भी हो सकती है, 36,400 भी हो सकती है, पॉसिबिलिटीज है। मार्केट ने क्लोज कहाँ पे किया, 35,265, that means एक हजार बारह सौ पॉइंट और मार्केट मूव कर सकता है। That means what I am saying is Tuesday day end तक जो मूवमेंट मेरी होगी वही मूवमेंट मेरी वीकली कैपिंग होगी। That's my personal view. Okay, so this capping might be this, this capping might be this. So however on a safer side हम लोग एक 36,400 की कैपिंग लेके मार्केट में जा सकते हैं। And this is our R two. R two का थियोर, थ्योरी सबको मालूम है। मार्केट अगर इसके ऊपर गया भी तो within 1 hour it has to come back. Okay, तो उसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है। रेजिस्टेंस 2 ही हम कैपिंग रखेंगे rather than this capping. Okay, this और this till Tuesday and whatever that would be our weekly capping, because Wednesday को ये मोस्टली पूरा नेगेट करेगा और थर्सडे को इस साइड में मार्केट एक्सपायर करेगा। However, ultimately the market expiry should be on the upper side. That's what my personal view is. Strangle क्या आप कर सकते हो? कर सकते हो ये लेवल से 36,300, सॉरी, हाँ, 1700 पॉइंट का स्ट्रैंगल है। ये बहुत रिस्की स्ट्रैंगल है अगर आप देख, देखोगे 1700-1800 पॉइंट का, 34,500 का आप ले लो। जनरली हम मैं bank nifty का strangle two hundred, two thousand, two thousand two hundred point का देता हूँ। तो 1700-1800 पॉइंट का strangle is not bad, it's very very good strangle. However Tuesday को अगर मार्केट ऊपर चला गया तो घबराने की जरूरत नहीं है, इसमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमें वेडनेसडे तक एंड तक, डे एंड तक वेट करना है। वेडनेसडे डे एंड में डिसाइड करेंगे एडजस्ट करना है ऊपर साइड और नॉट, ठीक है, अदरवाइज जरूरत नहीं पड़ेगी। तो स्ट्रैंगल भी ये 3 वीक से मैं यही पोजीशन दे रहा हूँ, स्ट्रैंगल भी ओपन कर सकते हो और thirty six thou-, thirty four thousand five hundred का पी सेल भी ओपन कर सकते हो hedged. Okay, now these are basically the two trades. और NIFTY में NIFTY थोड़ा सा नेक्स्ट वीक मेरे हिसाब से मुश्किल होगा trading में। हाउएवर मैं पहले बता देता हूँ कि हम वीकली do die level जो है यहाँ पे 16,050, ये बहुत पावरफुल लेवल है, पहले भी हमने इसको बहुत बार लिया है, 16,040, 16,050 का लेवल। ओके, ये वीकली do die level है। मार्केट की जो हमारी एक अपर साइड की कैपिंग होगी वो अपर साइड की कैपिंग 16,650 की है। मार्केट राइट नाउ 16,220 में है। ओके, तो 400 पॉइंट्स की up movement still market can do, possible है, बहुत हाई पॉसिबिलिटीज है कि मार्केट कर दें। ठीक है, डाउन साइड में हमारी जो कैपिंग है वो आइडियली ये रहेगी और ये रहेगी, depending upon Monday market open कहाँ करता है। मंडे अगर मार्केट गैप डाउन ओपन किया तो हमारी कैपिंग आइडियली सोलह सोलह हजार ही रहे, नॉट दिस, ये आठ सौ पे ये जो है गैप, ये गैप जो है ना सोलह हजार, सिक्सटीन थाउजेंड, सिक्सटीन थाउजेंड और do die level sixteen thousand fifty, पचास पॉइंट का ही डिफरेंस है। स्ट्रैंगल अगर मेरे को करना है तो मैं सोलह हजार का भी कर सकता हूँ, सिक्सटीन थाउजेंड से सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी, छह सौ पचास का पॉइंट। लास्ट वीक भी मैंने आपको 650 पॉइंट का ही स्ट्रैंगल दिया था, which was successful. This week also market जो है ये 650 का रेंज में मार्केट खेलना चाहिए और ये स्ट्रैंगल काम करना चाहिए। पी सेलिंग जो आपको करनी है वो 16,000 का ही पी आप सेल कर सकते हो, बट हेज्ड। ये वेडनेसडे को आपको थोड़ा झटका देने की पॉसिबिलिटीज है, क्योंकि ट्यूसडे मार्केट कितना ऊपर जाएगा we don't know, but market अगर यहाँ से फॉल रहा है पॉसिबिलिटीज है कि मार्केट ये पूरा 200-250 पॉइंट की फॉल दे दे, पॉसिबिलिटीज है। उसमें आपको एक झटका लग सकता है ये पी में, बट उसमें अगर वो फॉल होता है और इसके आसपास आता है डे एंड में वेडनेसडे को, ठीक है, तो हम एक बार एक लॉट एडजस्टमेंट करेंगे अगर ये फॉल स्ट्रेट होता है, ठीक है, तो वेडनेसडे को देखेंगे। बट पी एंड स्ट्रैंगल दोनों आप ओपन कर सकते हो, ठीक है। अपर साइड की कैपिंग मेरी bank nifty में 16,650, डाउन साइड की जो कैपिंग होगी वो 16,650 पॉइंट का रेंज है। This is do die level, do die level का फंडा सबको पता है, ठीक है ना। मंडे की trading सबको पता है। मंडे जो हमने बोला है, मंडे का trading है 9:15 टू 10:45 पॉजिटिव, ये एक बार ले लेते हैं। 11 टू 12:30 मंडे की अगर trading में करूं, सो हाँ, ये मंडे के लिए, ये छोटे छोटे लेवल्स मंडे के हैं। मंडे की जो अपर साइड की कैपिंग है वो 16,350 के आसपास दिख रहा है मेरे को। अभी मार्केट 220 में, सो 130 point market still can go up. 9:15 to 10:45, 11 to 12:30 भी मार्केट पॉजिटिव ही है, तो मार्केट थोड़ा ऊपर भी जा सकता है, पॉसिबिलिटीज है। 360, 370 ये जा सकता है, पॉसिबिलिटीज है। 380 के आसपास भी जा सकता है, ओके। बट timing के हिसाब से देखें, दैट मीन्स वन ओ क्लॉक तक मार्केट जहां ऊपर जाना है उसको जाने दो, 1:15 से हम मार्केट को सेल कर देंगे, समझ में आया? और मार्केट में सेल करेंगे, हमारी मिनिमम टारगेट यहाँ तक होनी चाहिए, जो थर्सडे की क्लोजिंग है। मेरी एक पर्सनल व्यू है कि शायद मार्केट 16,216, 16,220 जो फ्राइडे की क्लोजिंग है आइडियली टच करना चाहिए, ठीक है। ट्रेल करेंगे बट एक टारगेट हमारा 16,200 के आसपास मार्केट में होना चाहिए। ये मार्केट अगर पॉजिटिव ओपन होता है, मार्केट अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है then it's a little bit riskier to trade. But अगर गैप डाउन होकर 16,220 का लेवल, ये जो डू डाई लेवल है उसको 5-10 मिनट में मार्केट कट कर देता है, then also this scenario is valid. उस केस में तो यहाँ से ही सेल आ जाएगा, 16,340 से ही सेल आ जाएगा। ओके, बट हाउएवर ये ASTRO timing बता रहा है। Let's astro timing goes wrong, market open होते ही गिरना चालू करता है, तो भी आपको बाई ऑन डिप्स में ही रहना है, क्योंकि forget about astro timing, price action ही आपको बता रहा है बाई ऑन डिप्स में। सो 16,150 से भी बाई कर सकते हो, टारगेट आपका 16,280 का होना चाहिए, ओके, 130 पॉइंट्स का। उसके बाद फॉल हो गया तो ठीक है। So these are the important levels. मेरा पर्सनल व्यू ऊपर साइड trading का होना चाहिए। मार्केट, अ, हल्का गैप अप करे, गैप अप करके मॉर्निंग में ऊपर जाए, जितना जाना है उसको जाने दो। 10:45 तक तो अच्छे मूव्स दिख रहे हैं तो वो बाय तो ले सकते हैं हम। 11 टू 12:30 थोड़ा रेंज बाउंड रहेगा तो ऑप्शन बायर को लॉस होने की पॉसिबिलिटीज है, बट सेल स्टार्ट मत करना। सेल 12:45, वन, सॉरी, 1:15 के बाद ही सेल मेरे को दिख रहा है। Okay, so that means market की जो कैपिंग तो हमारी ये है, बट गारंटी नहीं है कि आइडियली मार्केट, uh, कैपिंग के ऊपर ना जाए, जाने की पॉसिबिलिटीज है। हाउएवर एक सिनेरियो जो हम, अगर मार्केट सीधा डायरेक्ट कैपिंग लेवल के ऊपर ओपन करता है और बड़ा रेड कैंडल बनाता है, बड़ा, ठीक है, तब उस केस में आपको बाई यहाँ से करना है, स्टिल बाई करना है, 10:45 तक तो बाई करना है, बट 16,220 से ही दोबारा बाई करना है। ये दोबारा डे हाई टच करके फिर फॉल करने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, ये सिनारियो में। बट उस सिनारियो में जनरली हम लोग इस सिनारियो में ना, स्पेशली फ्राइडेज में हम दिन भर सेल में रहते हैं, बट इसमें दिन भर सेल में रहने की जरूरत नहीं है। It will not be a full day sell like a Friday, okay right. तो ये हमारी कल की ट्रेड प्लान है। और BANKNIFTY में अगर मैं जाऊं तो ये हमारे जो लेवल्स हैं ये बहुत पावरफुल लेवल्स है। ये पावरफुल लेवल एक्चुअली यही है, NIFTY BANKNIFTY में दोनों यही है। तो मार्केट अगर ऊपर ऊपर होता है ऊपर जाने दो। कैपिंग एक हमारी 35,400 के आसपास होनी चाहिए। That means I am looking for a 300 points का मूव इन BANKNIFTY, और इस लेवल पे उसके ऊपर भी जा सकता है, डजेंट मैटर, यहाँ से और फिर कहीं से भी ऊपर से 115 के बाद हम एक सेल करेंगे और सेल में टारगेट आपका 35,100 का एक टारगेट होना चाहिए। दैट मीन्स 300 पॉइंट का fall minimum. Okay, market can come down here also. Okay, but minimum target 100 का होना चाहिए। यहाँ आ गया तो बहुत बढ़िया बात है, because this fall is a little bit bigger. 115 के बाद जो फॉल है ना, जो सेल है, वो सेल थोड़ा सा बड़ा है, बट उस केस में ना even if it is actually it is a negative price action, उस केस में ना आपको पी लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे जो लग रहा है अगर ये प्राइस एक्शन बनता भी है और ट्यूसडे मार्केट गैप डाउन भी करता है ना, ये मॉर्निंग से ही बाय हो जाएगा ट्यूसडे को। ओके, क्योंकि ट्यूसडे फुल डे हमारा पॉजिटिव कैंडिडेट है, तो पी लेके कोई फायदा नहीं है, क्योंकि पहला 2-3 मिनट में ही ये जो गैप डाउन है अगर होता है, नहीं होता है तो बढ़िया बात है, बट अगर होता है तो आपको प्रॉफिट काटने का मौका देगा नहीं। So even if generally I ask people to take P in this pattern, but, uh, Monday अगर ये पैटर्न बनता भी है ना, जहाँ पे the day low is already cut, आपको लेने की जरूरत नहीं है, मत लेना। रादन intraday प्ले के लिए वेट करो और ट्यूसडे हमें full day buy on dips रहना है, ठीक है। बाकी लोअर कैपिंग लेवल तो मैंने आपको दे दिया है। कल की जो हमारी एक कैपिंग लेवल है डाउन साइड की bank nifty में, वो कैपिंग लेवल यहाँ पे है। शायद मार्केट ये कट नहीं करेगा, अगर कट किया भी है तो डे एंड पे इसके ऊपर क्लोज कर लेगा। That is what my view is. But anyway ये एरिया अपना टारगेट है ही नहीं। ऊपर से अगर हम ले रहे सिर्फ 300 पॉइंट की ही हम फॉल कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हैं। अनदर 100 पॉइंट एज बोनस, 400 पॉइंट, 400 पॉइंट से ज्यादा का सेल में कल देख नहीं रहा, specially when India VIX, India VIX is very very low. तो ये 18 पॉइंट के इसमें 300-400 पॉइंट्स का move itself would be very good for us. Okay, but जैसे मैंने बोला था कि फ्राइडे को, फ्राइडे को अगर आपको याद होगा मैंने बोला था कुछ पैसा आपको मिलेंगे नहीं, आ, क्योंकि अगर ये देखोगे ये एक्चुअली पूरा रेंज बाउंड डे ही था। स्कैल्पिंग मैंने एक दो किए हैं बट ज्यादा पैसा कुछ बना नहीं है, मतलब आई डोंट थिंक 20-30 पॉइंट से ज्यादा मैंने bank nifty में बनाया है ऑप्शन बाइंग में। ओके, बट मंडे को एक क्लियर व्यू मिलेगा, both on the positive side on the negative side, it little bit directional, but the movements might not be that big. 400 point से ज्यादा का मूवमेंट मेरे को दिख नहीं रहा है, फोर, फोर फिफ्टी पॉइंट्स ज्यादा से ज्यादा, और NIFTY में 150 पॉइंट से ज्यादा का मूवमेंट मेरे को नहीं दिख रहा है। तो बाकी देखते हैं, ये लेवल, ये लेवल रख के इसमें ट्रेड करेंगे, बाकी लाइव में देखते हैं, ठीक है। और, आ, जैसे बोला ट्यूसडे के लिए पी लेने की जरूरत नहीं है, ट्यूसडे फुल डे हम बाई ऑन डिप्स रहेंगे। और मुझे जो लग रहा है मार्केट इस तरह का एक मूवमेंट देगा। Tuesday movement might be big and same movement should be negated on Wednesday. Okay, तो यही ट्यूसडे और वेडनेसडे का मूव आपको स्ट्रैंगल में पैसे देके जाएगा, ठीक है। Thank you very much, good night, जय माता दी।